नमस्कार, आप देख रहे हैं N B C चौबीस और मैं हूं आप सभी के साथ ब्रह्मचारी आशीष। baba bageshwar Bihar की धरती पर पहुंचे हैं और सैकड़ों लोगों को baba bageshwar गया जी में पिंडदान करवाएंगे। baba bageshwar का कार्यक्रम भी होने वाला था, लेकिन प्रशासनिक व्यवस्थाएं उस तरीके से न होने के कारण, अनुमति न मिलने की वजह से न बाबा का अब की बार दिव्य दरबार लग रहा है और न ही बाबा अब की बार हनुमत कथा करेंगे। तो ऐसे में baba bageshwar अपने तमाम जो श्रद्धालु हैं उनके साथ गया जी में पिंडदान करेंगे और करवाएंगे। ऐसे में क्या कुछ है पूरी अपडेट जानिए। bageshwar dham के पीठाधीश्वर पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री एक बार फिर बिहार की धरती पर पहुंचे हैं। धीरेन्द्र शास्त्री सोमवार की शाम विशेष चार्टर्ड विमान से गया पहुंचे थे। गया एयरपोर्ट पर बी जे पी सांसद मनोज तिवारी ने उनका स्वागत किया था। इस मौके पर बड़ी संख्या में भक्त भी एयरपोर्ट के बाहर मौजूद रहे। गया वे में अगले तीन दिनों तक यानी चार अक्टूबर तक प्रवास करेंगे। हालांकि इस दौरान न तो उनका दिव्य दरबार लगेगा और न ही वे कथा सुना पाएंगे। दरअसल गया में पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री का कार्यक्रम आयोजित होने वाला था। तीन दिनों के भीतर bageshwar dham के पीठाधीश का दिव्य दरबार लगना था। इसके साथ ही हनुमत कथा भी जो है वो पाठ की जानी थी, लेकिन कार्यक्रम के लिए जिला प्रशासन से अनुमति न मिलने के कारण धीरेन्द्र शास्त्री का कार्यक्रम रद्द हो गया। हालांकि पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के तहत धीरेन्द्र शास्त्री गया आ चुके हैं। यहां तीन दिनों तक प्रवास के दौरान वे अपने पूर्वजों का पिंडदान करेंगे। पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के आने की जानकारी उनके भक्तों को लगी तो बड़ी संख्या में श्रद्धालु जो हैं वो गया जी पहुंचने लगे हैं। पंडित धीरेन्द्र शास्त्री कथा तो नहीं करेंगे, लेकिन अपने भक्तों के पितरों का पिंडदान करवाएंगे। बाबा के मार्गदर्शन में सैकड़ों लोग पिंडदान करेंगे। गया एयरपोर्ट से बाबा सीधे होटल पहुंचे हैं, जहां वे कुछ खास भक्तों से मुलाकात भी करेंगे। बता दें कि पहली बार पटना के तरेतपाली गांव में जब धीरेन्द्र शास्त्री का कार्यक्रम हुआ था तो लाखों की संख्या में श्रद्धालु उमड़े थे और ऐसे में कहीं ना कहीं सियासत भी उस दौरान हुई थी। लेकिन अब की बार फिर से मनोज जो है, मनोज तिवारी, वो उनको लेने पहुंचे थे गया एयरपोर्ट पर। फिर उसके बाद बाबा तकरीबन शाम को साढ़े छह बजे गया एयरपोर्ट पर उतरे। फिर उसके बाद वो होटल चले गए। उनकी कुछ खास भक्तों से मुलाकात भी होगी और उसी के साथ साथ अब की बार प्रशासनिक अनुमति न मिलने के कारण बाबा जी कहीं ना कहीं अपने दिव्य दरबार को नहीं लगा रहे हैं। उसी के साथ साथ हनुमत पठ कथा का भी पाठ नहीं हो रहा है। लेकिन अब की बार बाबा अपने श्रद्धालुओं के साथ गया जी में पितरों का पिंडदान करवाएंगे और जैसे ही बाबा के आने की खबर मिली है, लाखों की संख्या में श्रद्धालु एक बार फिर गया जी पहुंचने लगे हैं। हर अपडेट्स आप तक पहुंचाते रहेंगे। बने रहे N B C चौबीस पर। धन्यवाद।